आज करते अन्यों को देखते हैं कि कौन सी कहां कहां सी नियूज और जो पेरी जेवे बगए जियोफोन की तरह से तो बहुत यह ने कह रहा हूं कि जियोफोन की डिलिविस चुरू हो चुकी है बट आप यहां पर आगए हैं कुछ policies जियोफोन की तो वह अगर आप बारा महीने से कम जियोफोन यूज करते हैं और वापस देते हैं तो वह आपको लगेगी penalty पंदरा सर रुपे की और अलग से GST भी और अगर आप यूज करते हैं बारा महीने से चविस महीने तक और आप चर्ण करते हैं तो वह आपको पेनाल्टी लगेगी 1,000 रुपे की और प्लस GST और आप यूज करते हैं 24 मंस से 36 मंस तक तबह आपको लगेगी पेनाल्टी पांसर रुपे प्लस GST तबह अगर आपको रिटन करना नहीं है तो वह आपको हर महीने रिचाज करना पड़ेगा 153 रुपे का तो वह हो गया है पर एनम 1,500 रुपे का रिचार्च कर रहे हैं और आपको जिए फोन वापस दे रहा है सिर्फ 15 रुपे तो वह एक्च्वली तीन हजार रुपे का फोन पड़ रहा है तो ऐसा हाल है यह इस फोन का और जोगनीज ज़नीज सब्सक्राइब ने लांच का दिया है विए ब्ल्यूतु सपीकर ऊप्लूटू स्पीकर ब्ल्यूतु षजाय फोनीज वाली है 10 गंटे की लांच हो गया है इंडिया में और यह आंच्वली डो स्पीकर वाला है 2.5W का लो थे ऐउसे वैडोड क्लर में यह भयां ऐ ब्लू स्पीकर मिल रहे हैं और एक्चुली इसका वेट है 237 ग्राम्स तब यह आपको मिल रहे है दिवारी सेल जो कि शामी का सेल चल रहा है आज है कल है परसुंद है तब यह तीन दिन है आपको इसमें वंदुपी सेल भी मिल रहे हैं जाकर चेक कर लिजिए और जो कि दिए यह वह बैद मैक्रमाक्स के तरफ से तब यह तब यह तब यह दोनों कर दिया है तब यह अच्वली बहुत जल्दी लांच होने वाला यह शायद वांच हो सकता है अक्टोबर पर्स्वीक के तब यह अक्चॉली कंपिटिटिव तैम है क्यूंकि जिए फोन के दिविश औंशव गल जण हो सकता है तो हजार रुपे और हम बात करें चीसर फोन होसकता है भारत वन यह आपको फ्रिव वऔर सकता है फ्री डेटा दे सकता है कुछ ऑफर्स के साथ तो देखते हैं और शायद यह जीओ फोन से बड़ा स्कीन होने वाला है और बड़ा कैमरा होने वाला है और जोगनी से वह है बढ़ी जोपो फोन की जोपो कंपनी के तो बढ़ी कंपनी ने लांच कर दिया इंडिया में और यह जोगनी से वह है आसस की तरफ से लांच कर दी अपने दो नोट बूट बूक्स जो पहले गणाव है वह बड़ा बुक एस 15 और दूसरा के नामें जन बुक यूएक्स 430 बड़ा प्राइस 59,000 नाइन यान 60,000 और देख लिए प्राइस 75,000 तो यह लांच हो गया यह लांच करने वाला है अपना और एक स्मार्ट फोन जिसका नाम हो सकता है में एक्स 7 तो यह शायद वाला एक्टोबर क्यारा को और जोगनी से वह बड़ा है मी एवन का सेक्यूर्टी पैच अपडेट आ गया है सेप्टेंबर का तो इसके इंदर बहुत सारे अपडेट् अपड़ा है यह अपड़ा की हुए और यह बहुत इच्छी सेक्यूर्टी जैने वाला है और इसके इंदर आपके जो भी बड़ा थे वह फिक्स होने वाले जो कि यह अच्छाइली 1059.6 MB की लगबग 1 GB से ज्यादा की फाइल है तो यह आपको डॉण्लोड करने करे कम से कम 50% बैटरी चाहिए और Wi-Fi से करना पड़ेगा क्योंकि जियो का जियो सिर्फ एक दिन का 1 GB देगा यह 1 GB से ज्यादा है और नोक्या 8 की तो बहुत नोक्या 8 लांच हो गया बट अब हमडी ग्लोबल पार्टनर कर दिया है फोक्स कौन के साथ बहुत अब नोक्या 8 प्रड़क स्मार्टफोन लांच होने वाला एक्टोबर 11 पर यह स्मार्टफोन है और 7 अच्छली इंडिया में बहुत जारे से बहुत सारे लोग उसक्स प्रो है उससे लोग इस्तिमाल करते हैं तो देखते हैं कि और 7 एक्स कैसा होगा और जोगली जिए वह मीडिया टिक की तरफ से जिए एक नया चिप लांच कर दिया है इंडिया में जिसका नाम है MT6739 जिए एक मीडिया टिक का चिप है जो शाहिद यह चिप सपोर्ट कर सकता है एक एडिए इस तो नाइए फोन को तो तो यह देखते है कि कोनकों से फोन कोनकों से स्मार्टफोन ब्रांड इसको काम में मेडिया टेक का तो शिसमती तरह दे क्योंकि स्नाप्डाइगन कॉलकॉम का बोड़ी चल रहा है और जो निदे वह एक रूमर तो शायद रेड्मी नूट 5 या रेड्मी 5 सीरीज शायद हो सकता है 8.5 इस टू 9 रिशियो के साथ तो बही लेखते हैं कि यह रेड्मी नूट 5 कैसा होता है और जो निदे वह बही पिक्सल स्मार्टफोन के लिए जो लोग यूज कर रहे हैं पिक्सल स्मार्टफोन और जो लोग अभी अभी अप्डेक्ट किया है Android 8 Oreo को तो बही उन लोगों को बहुत ही प्राबलम हो रहा है जबी वह अपना डेटा यूसेज को चेक कर करते हैं तो वह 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 सेटिंग एप्लीकेशन क्रैश हो जाता है तो वह यह एक्चुली बग है Android की तो बही यह देखते हैं कि Android कब इसका अपडेट लाएगा तो अभी तक तो फिलहाल गूगल की तरफ से ऑफिशल आनॉसमेंट तो नहीं है इसके बार में और जोग नहीं गूगल और हमारा सैमसंग हुआ सिक्स्थ प्लेस पर अपल बन गया है मॉस्ट वालियूबल प्रैंड और जोग नहीं से वह है वह है जियोनी की तरह से तो बही जियोनी का स्माटफोन लांच होने वाला है जिसके नाम है स्टील टुए तो यह एक्चुली सक्सेसर होने वा चाहिए बहुत से लोग बहुत से कंपनी साथी बी एस लेनल जीयो अब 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 आप अब अब बहुत बड़ा प्लान दाला है और शायद शुरूर करने जा रहा है जल्बी फाजी सर्विसस तब यह सर्विसस शुरू होनगी सबसे पहले बैंगलूर सिटी में और बाद म कोलकता सिटी में तो यह एक्च्वल्ली त्री टाइमस फास्ट डेटा ट्रांसफर करता है और यह बंगलूर होने वाली है पहली सिटी तो यह देखते हैं कि यह 5G कैसा होता है और 4G से तो बहुत बहुत है तो यही थे आज के टिक न्यूस देखने के लिए बहुत बहुत पसंदा है तो बैए लाइक किजिए शेर किजिए और चानल का सब्सक्राइब करना मत दो जोगे बाइ जैने